मारी हर फावबी में दो मेंबर होते हैं एक मेल और प्ले और जुझा पीड़ मेल तो आज हमारे टविक है जेंडर सेंसिटाइजेशन आप एट आइश्यक आप गर्वाय खैंडर सेंसिटाइशिन नहीं क्या मत्रव है थे आप रख्रती हुटा है लड़की में? Yes men! होता है? Yes men! थे लड़की लड़का पार। लड़की में होता है? रखें हुटा है तो हुटा हुटा है, तब तो रूब तेरा भाई करेगा वहला है Yes this is a making move इस पे जो है तो इसमें एक word आ रहा है जंडल ग्याप कम करना है सारे देशों को अगर आपका भाई काम करता है इसका मतलब आपकी फैमली में जंडल ग्याप कम हो रहा है और यूनीस को यही चाहता है कि जंडल ग्याप कम हो तो संसिटाजेशन कैसे कर सकते हैं जिनके घड़ों में जंडल के प्रती जो है पेरेंट्स या फामिली सुसाइटी में जंडल क्याप होता है महां, लड़का है मैं जंडल को समकता है लड़का लड़की मां एफ़रक होता है कि लड़का पड़ लिपे कुछ करेगा पर लड़के कहते ह Sydへ Autor physically का का मालेश में लड़कीम पे लिए techn 삶 यहां हम अदाय pref पैन के वहां जाती है कि उनके साथ जैटर प्रॉब्लम हो सकती है यह नहीं गुछ पर यह नहीं करेंगे लेकिन वहां पर क्या चीज की प्रॉब्लम हो जाती है मेर्स को प्रफरेंस दी जाए है लडकी इंटर्वू मेरे जाएगी तो लडके को सवेट कर लेंगे लडकी को निचैनल करेंगे और बड़ी बड़ी कंपनी हो और लड़की को कम तन्खा ओपर की जाएगी आल लड़के को यह जडर बाइसनेस हों ना यह सिर्दि एकुल बें इक्वल वर्क होना चाहिए जैस को किया रहे है इक्वल अगर काम किया इसी लड़की ने तो इसको इक्वल पे मिलनी चाहिए तो यह जैटर गैप हमें कम करना पड़ेगा क्योंकि लड़कों को इसको अगर के लिए जाता है ना जो है वहाँ पर इस्टिटुशन में भी यह क्या जाता है कि लड़कीं को छोटे काम करेगी बाद हम कर लेंगे और कैसे होता है कर नी पाऊगे क्या रड़कियों में दिमाग नहीं होता है क्यों नहीं कर पाएंगे तुकि सुसाइटी ने जेंडर गया किया हुआ है सुसाइटी ने यह बनाय हुआ है कि लड़के बहुत अच्छा गाम करते हैं और लड़के भी करेंगे तुकि लड़के बाद में भी आपकी कामदी को बहुत संभालेंगे है ना तो क्या होता है टो पांचोने रेक्टी ओगे ना तो मा को कहते हैं कि जलत बोला जाता मा है और वो भी जेंडर की हो है कि इसको बोला जाता है लेड़ी को भी बोला जाता है कि तू बेटा बैदा नहीं तो इसके लिए क्या है कि हमें अपने समाज को अवेयर करना जरूगी है यह लोय जो है जो है उसको जो है उसको अट पर नेटर डैक्नोसिस बोलते हैं उसे कि प्रेनेटर डाग्नोसिस बोलते लिए जाता है लिए लड़की है कोई में दो करा दो बार कारा दो या कई गई जगे ऐसा भी होता है कि लड़की पैदा होती है पैदा होती है या बहुता है इसके वज़न से क्या है कि जंडर क्या हो अगो लड़कीया सारी माल दी जाएगी तुट्या होगा मैं जो फ्लो पाइब दो जो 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 एक हजार के ऊपर जो है 939 जास पर लड़किया पैदा होती है बाकी लड़किया होती ही तो इसना उसका है एक हजार में 60-70 लड़किया कब पैदा होई ना तो 60-70 लड़के कबारे रहे ना इसने इस टॉपिक को ठच किया है अगर लड़कियों को तो ना आते रहोगे तो कहां से लागे बेटी वही बेटी कहां से आएगी अगर लड़की कोई मार होगे तो वंच कैसे अब जैंतर रिक्वाइलेटी करने के लिए हमें करना क्या क्या पड़ेगा अगर करना पड़ेगा फामली में लड़का लड़की को बराबर सुचना पड़ेगा और अगर लड़की अगर पड़ी लड़की होगी तो वो इस बात को सोचेगी कि अभी मेरी लड़की हुई है तो कोई बात नहीं क्या भी लिटी पड़ेगा हुई तो मैंने तो नहीं कुछ का तो बहुत कुछ हुई थी ठीक है हमारे घर में आ गया बच्चा और जो है वो आज बैठी भी है लड़किया नाम रोशन करती है तो लड़किया कलपना चावला इंद्रा गांदी सारे कि लड़किया क्या क्या भी कर सकती तो इसलिए सब्सक्राइटी में इक्वालेटी देनी जरू हुए है जब मैं इंद्रा नाजी का नाम ले रही हूं तो मेरे दिमाग में एक टॉपिक और आ रहा है कि लड़कियों को पाल्यामेंट लेडिस को पाल्यामेंट में तो राइट मिल पास हुआ है ना कि वोमें डिजर्वेशन इसवीड जरूरी है क्योंकि वहां है क्योंकि नहीं है फल्ले में जाने और लेडिस सानि तो पाल्यामेंट में रिप्रेजेंटेशन भी लेडिस का होना रहा है जाने कि ऐस वी तो होचा है कि तो लेडिर आगा ना वी इसाटी तो प्रेटे घ़ान कर रही हो इसाइटी में जाने आजए है कि आधिवारी चाम कर रही है। जिरे खिरे आधि काईगी जानी आधि टेटी कर सकते हैं कुल सुसाइटी को यह मानना पड़ेगा कि हमारी बच्चा के सकते हैं और हमें वह करना चाहिए कि आफ जेन्र इक्वालेटी लाने गर्पे सर्कान पड़ेगा लेकिन इक्वालेटी लाने के लिए हमें लेडी को आलग ससेल साहई